Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number thirteen. By selling a book for rupees two hundred fifty eight, a book seller gains twenty percent. For how much should he sell it to gain thirty percent? तो पहले यहाँ पर क्या करना होगा, आप ध्यान दीजिए, एक बुक सेलर है तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं बुक सेलर। तो ये जो बुक सेलर है वो उसका जो सेल कर रहा है एक बुक को इतने रुपीज़ में, मतलब इसका दे दिया है एसपी, एसपी कितना दे दिया है 258। कह रहा है कि अब इतना एसपी है लेकिन गेन कितना गेन कर रहा है 20%। अब इतने में बेचने पर क्या कर रहा है कि उसको गेन हो रहा है 20% का, ठीक है, गेन है आपका 20%। तो 20% यदि गेन हो रहा है तो इसका सीपी नहीं पता, सीपी कितना है, सीपी नहीं पता हमें, लेकिन सीपी हम निकाल सकते हैं यदि एसपी पता है और गेन परसेंट पता है तो। हम लोग फॉर्मूला जानते हैं CP is equal to, right, हम वही फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पर और फाइंड कर लेंगे सीपी पहले। और सीपी फाइंड करने के बाद फिर आगे क्या पूछा है कि for how much should he sell, अब जो है कितने में बेचे कि 30% का गेन हो, मतलब कि गेन एसपी कितना होगा दोबारा जब गेन कितना हो, गेन परसेंट हो 30%। ये आपको ध्यान देना है। तो क्या करना पड़ेगा, पहले आपको सीपी निकालना होगा उस बुक सेलर का, और सीपी निकालने के बाद आप जो है दोबारा जो एसपी निकालना है वो आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो पहले हम यहाँ पे मान लेंगे लेट सीपी, सीपी माना क्या है, सब कुछ दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे सीपी डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तो गिवन that, क्या गिवन है थोड़ा लिख लीजिए। तो given that SP of the book, book का जो एसपी है वो दे दिया है कितना, 258 रुपीज। ओके, अब कह रहा है कि गेन कर रहा है 20%, तो गेन परसेंट दे दिया है यहाँ पर, तो ये भी लिख लेते हैं यहाँ पर कि gain percent is also given and that is gain percent is equal to 20%। तो इसलिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम निकाल सकते हैं CP, CP of the book, CP of the book is equal क्या हो जाएगा, यहाँ फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है SP multiplied by hundred upon hundred upon क्या होता है सीपी में, जब हम सॉरी एसपी में SP into hundred plus sorry hundred plus gain percent, hundred plus gain percent. जब गेन हो रहा हो तो नीचे क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं। तो SP into hundred upon hundred plus gain percent ऐसे करके निकाल लेते हैं क्या सीपी। तो सीपी यहाँ पर एसपी कितना दिया हुआ है, दिया हुआ है 258, तो 258 मल्टीप्लाइड बाई 100 whole upon hundred plus gain percent, तो ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर है तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी कितना हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब सॉल्व कर लेते हैं, जीरो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ से। अब यहाँ पर, यहाँ पर कटाते हैं हम लोग टू से, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टेन, और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स वन जा सिक्स, और यहाँ सिक्स कटेगा, और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, और वन बचा एटीन हो गया, सिक्स थ्री जा एटीन हो गया फोर्टी थ्री। मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन का five, one carry over, and five four जा ट्वेंटी, ट्वेंटी एंड वन ट्वेंटी वन, तो टू हंड्रेड फिफ्टीन आ जाएगा आपका सी पी। तो इतना रुपीज आ गया आपका सी पी, ठीक है, टू हंड्रेड फिफ्टीन। अब हमें निकालना क्या है कि कितने में वो बेचेगा, मतलब एस पी निकालना है व्हेन गेन परसेंट दे दिया है, तो हमें जब सी पी मिल गया तो एस पी निकाल सकते हैं। तो so SP of the book, book when, when thirty percent is gain, तो गेन यदि थर्टी परसेंट है तो कितना होगा एसपी। तो ये फॉर्मूला होता है क्या, सीपी इन ब्रैकेट क्या हो जाएगा hundred plus gain percent, gain percent upon hundred. यही फॉर्मूला लगाएंगे जो हमारा सिंपल जो फॉर्मूला हम जानते हैं। तो सीपी की वैल्यू कितना है, सीपी यहाँ पर निकाल चुके हैं, तो टू हंड्रेड फिफ्टीन यहाँ रखेंगे मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड प्लस गेन परसेंट कितना है थर्टी परसेंट, यहाँ यूज करेंगे थर्टी अपान हंड्रेड, राइट, और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो है फाइनल आंसर मिलेगा। तो ये हो जाएगा one hundred thirty upon hundred, zero zero cancel हो गया। अब यहाँ से फाइव टू जा टेन और यहाँ से हो जाएगा फाइव से फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फोर्टी थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पे सॉल्व नहीं हो पाएगा तो यहाँ पर हम थर्टी से मल्टीप्लाई करते हैं, थर्टीन थ्री जा, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन का nine, three carry over and thirteen four जा fifty two, fifty two and three, fifty two and three fifty five, तो इतना अपन टू आ जाएगा। इतना क्या हो जाएगा एस पी आ जाएगा। दो से डिवाइड कर देंगे, टू टू जा फोर, वन बचा फिफ्टीन हो जाएगा एंड टू सेवन जा फोर्टीन, वन बचा नाइनटीन हो जाएगा, टू नाइन जा एटीन पॉइंट एंड टेन हो जाएगा, टू फाइव जा टू फाइव जा टेन। ओके, तो two hundred seventy nine point five rupees आपका जो है फाइनल एस पी आएगा when thirty percent is gain. तो ये आपका है आंसर। ओके, यदि आपको सोल्यूशन अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Okay, thank you so much for watching, bye.